दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से जो है Marriage Certificate को भी जो है एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के रूप में जो है मान्यता प्राप्त हो चुकी है, जिसमें कि अगर आपको जो है किसी भी फैमिली में कोई महिला का नाम ऐड करना है तो, तो जब तक यहाँ पर आप उसका Marriage Certificate नहीं लगाएंगे आप जो उसको अपनी फैमिली में ऐड नहीं कर पाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों Marriage Certificate जो होता है आइडेंटिटी के तौर पर भी काफी जगह पर काम आता है, जैसे कि आपका आधार कार्ड काम आता है, जैसे कि आपका वोटर आईडी कार्ड काम आता है, उसी तरह से Marriage Certificate का भी आप जो है अलग अलग जगह पर उपयोग कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि Marriage Certificate आप जो है कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों Marriage Certificate आप जो है घर बैठे ऑनलाइन तरीके से बना सकते हैं, जिसका step by step completely process आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से इजीली अपना Marriage Certificate के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और आपका जब Marriage Certificate यहां पर बन जाता है तो आप उसको यहां से इजीली डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको जानने के लिए मिलेगा। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, इसी तरह का कंटेंट आपको हमारे चैनल पे मिलते रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल के या लैपटॉप के किसी भी एक ब्राउजर में सर्च कर लेना है सर्विस प्लस। जैसे ही आप यहाँ पर सर्विस प्लस लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है service plus online dot G O V dot in पहला ही वेबसाइट आपको देखने के लिए मिल जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। आपको जो है इसी वाली वेबसाइट को यहाँ से कर लेना है ओपन। जैसे ही आप इस वाली वेबसाइट को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एंड यहाँ पर आपको जो है इस साइड में जो है एक रजिस्टर्ड का और एक लॉगिन का बटन देखने के लिए मिल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सिंपली रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलकर आ जाएगा। अभी यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले अपना नाम एंटर करना है, जो भी आपका पूरा नाम है। यहाँ पर आपको जो है एक ईमेल आईडी प्रोवाइड कर देना है। यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर देना है। यहाँ पर आपको जो है अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो अपना स्टेट सिलेक्शन कर लेना है। तो आप जो है भारत के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, आपको यहाँ पर अपना स्टेट सिलेक्शन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल कर देना है एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो भी आपका ईमेल आईडी है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको जो है यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आपका ओटीपी वैलिडेशन यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो जाएगा और आपका यूजर आईडी पासवर्ड एक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब आपको जो है दोबारा से सर्विस प्लस पोर्टल पर आ जाना है। यहाँ पर आ जाने के बाद अब आपको जो है लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जिस ईमेल आईडी से अभी आपने रजिस्ट्रेशन किया था ईमेल आईडी आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो पासवर्ड आप यहाँ पर इंटर करेंगे। इस वाले कैप्चा को आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप अपना लॉगिन का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपके सामने जो है सर्विस प्लस पोर्टल का कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपको जो है काफी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, काफी सारी सर्विसेज देखने के लिए मिलेगी। तो सर्विसेज देखने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर सर्विस प्लस की काफी सारी सर्विसेज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। अब दोस्तों उन्हीं में से यहाँ पर आपको जो है सात नंबर की एक सर्विस देखने के लिए मिल जाएगी Marriage Certificate की। तो आपको सिंपली Marriage Certificate वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपके सामने Marriage Certificate के लिए जो फॉर्म है खुलकर आ जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कार्यालय मुख्य नगर पालिका अधिकारी विवाह पंजीयन शाखा। अब दोस्तों इस वाले फॉर्म को आपको जो है फिल करना होगा। तो कैसे फिल करना है चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। तो यहां पर सबसे पहले आपको जो भी आपका विवाह का तिथि था, जो भी आपका मैरिज डेट था, वो आपको बता देना है। शब्दों में अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने विवाह का प्रकार बता देना है, कौन सी पद्धति से आपका जो है विवाह किया गया था, ठीक है ना। उसके बाद विवाह का पता, जहां पर आपका विवाह किया गया था उसका कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर आपका जुडिशियल क्षेत्र आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद आपको नगर पालिका नगर निगम सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका नगर पालिका नगर निगम आता है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है वर से संबंधित जानकारी प्रोवाइड करनी होगी, मतलब लड़के की इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको देनी होगी। लड़के का नाम क्या था, उसके बाद यहाँ पर लड़के का जन्म तिथि क्या था, यहाँ पर माँ का नाम क्या था, पिता का नाम क्या था, समग्र आईडी क्या था अगर मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो। उसके बाद यहाँ पर लड़के का स्थायी पता क्या है, वो कंप्लीट एड्रेस आपको फिल करना है। उसी तरह से यहाँ पर आपको जो है लड़की की इंफॉर्मेशन भी देनी होगी, जिसमें कि लड़की का नाम क्या है, लड़की का जन्म तिथि क्या है, माँ का नाम क्या है, पिता का नाम क्या है, समग्र आईडी अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी है तो आपको प्रोवाइड करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है लड़की का कंप्लीटली एड्रेस भी फिलअप करना होगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको जो है दो गवाहों की डिटेल भी प्रोवाइड करनी होगी, जिसमें कि गवाह का नाम क्या है, गवाह का ईमेल आईडी क्या है, मोबाइल नंबर क्या है और गवाह का पता क्या है। उसी तरह से यहाँ पर आपको जो है गवाह नंबर टू की भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होगी कि गवाह का नाम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल एड्रेस क्या है और एड्रेस कंप्लीट क्या है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है आवेदक से संबंधित जानकारी, अप्लीकेंट की इंफॉर्मेशन देनी होगी कि जो एप्लीकेशन करता है वो कौन है, ठीक है ना। अगर लड़का एप्लीकेशन करता है तो लड़का अपनी इंफॉर्मेशन को यहाँ पर प्रोवाइड करेगा और अगर लड़की एप्लीकेशन करता है तो लड़की अपनी इंफॉर्मेशन को यहाँ पर प्रोवाइड करेगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एडिशनल डिटेल में यहाँ पर जो भी आपका म्युनिसिपालिटी जुडिशियल जो भी आपका नगर निगम नगर पालिका अधिकारी का जो भी क्षेत्र है उसको आप सेलेक्ट करेंगे एंड ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपके सामने कैप्चा फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो कैप्चा को आप यहाँ पर एंटर करेंगे एंड फॉर्म को यहाँ से सबमिट कर देंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने फॉर्म को यहाँ पर सबमिट कर देते हैं तो आपको यहाँ पर एक रेफरेंस आईडी प्रोवाइड कर दिया जाता है और आपका यहाँ पर जो है Marriage Certificate के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाता है। अब दोस्तों जैसे ही आपका Marriage Certificate यहाँ पर बनकर रेडी हो जाता है तो आप अपने Marriage Certificate को यहाँ पर व्यू स्टेटस एंड एप्लीकेशन इस वाले ऑप्शन पे आएंगे। यहाँ पर आप जो है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने Marriage Certificate की स्थिति को आप जो है ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पर आप डेट सेलेक्ट करेंगे, रेफरेंस आईडी प्रोवाइड करेंगे, गेट डाटा वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो Marriage Certificate है कौन सी प्रोसेस तक पहुंचा है उसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपका Marriage Certificate यहाँ से बन जाता है तो आप उसको यहीं से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है घर बैठे ऑनलाइन तरीके से अपना Marriage Certificate, विवाह प्रमाण पत्र जो है आप बना सकते हैं। Completely step by step process मैंने आप लोगों को जो इस वीडियो के माध्यम से बताया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे comment सेक्शन में जरूर से बताइएगा। साथ ही साथ आपको जो है सर्विस प्लस की जितनी भी सारी सर्विसेज है उन सर्विसेज पर भी आपको जो है एक एक करके डिटेल वीडियोस हमारे चैनल पे मिलेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।